शिवरार सेना छात सभा गोरगपूर द्वारा शनिवार को महानगर में जलूस निकाल कर पुलवाओं में शहीद हुए सैनिकों के उपर आतंकी हमले के विरोध में परदर्शन किया और पाकिस्तान का पुतला फूंका गया ततपशाष शास्त्री चौक पर शहीदों को शरतधान ली दी गई इस समद्ध में रितेश कुमार आलहा ने कहा कि केन सरकार में बैठे 56 इंची सीने को अब पाकिस्तान को दिखाना होगा और आतंकपादियों को मारना होगा तब ही अपने भारत के शहीदों को और उनके परि जोनों को शांती मिलेगी इस समद्ध में गोरकपु निफ्व समादाता से बात करते हुए रितेश कुमार आलहा ने कहा अजकाण कचाण कचाण करता जा यMmगान उनके भाँ अजनुष्टन रितेश कुमाराला प्रमुक शिवराष्ट सेना आज हम लोग शिवराष्ट सेना च्छात्र सभा के सभी कार करता लोग जन आक्रोश दिखा रहे हैं पाकिस्तान के खिलाफ जिसने हमारे शहीद जवानों को RDX के माध्यम से विस्पोट कर उनको शहीद किया है उस पाकिस्तान के खिलाफ आज हम लोग पैदल मार्च करके विरोध जताया है शिवराष्ट सेना ने और इसका परिणाम भी आगे काफी बड़ा होगा अगर हमारे मानिने प्रधान मंत्री जी अगर इस पे शक्त करवाई नहीं करते हैं तो शिवराष्ट सेना उत्तरपरदेश के 33 जिलोँ में विरोध प्रदर्शन करेगा और उनसे यही आस्वासन हमें प्रदान मंत्री से चाहिए कि अगर हमारे सेना को ऐसे ही लोग मारते रहेंगे तो आने वाले समय में हम भारतिय और हिंदुस्तान के लोग सुरक्षित नहीं हो पाएंगे आज उनी की बदोलत आज हम यहाँ पे हैं और जो यह संसार में भारत में जितने भी लोग आज सारे लोग उनी की बदोलत सुरक्षित है यह माननिय प्रदान मंत्री जी भी अगर सुरक्षित है तो वो भी उनी की बदोलत सुरक्षित है